लिब्रह जून 2021 और या फिर तुला राशी जून 2021 का महीने का राशी फल है यहाँ पर हम बात करेंगे आपके लिए जो कैप्शन लिखा है कि जान लीजे किसने आपसे कहा कि लगता है तुमसे प्यार होकर रहेगा और छुपाना मुश्किल है अब ठीक है और छुपाना बात करेंगे और यह जो हेल्थ एजुकेशन केरियर फिनेंस लाव मैरेज फिरेंड्शिप फैमली ट्रेवल और इंतमेस कैप्शन की बात अवश्य करेंगे तो शुब करेंगे आपके लिए आपका राशी फल हेल्थ के हिसाब से हेल्थ से देखो भी तुला राशी वालो बड़ा जो है मलब लगाव है आपके साथ में और खास तोर पर हमारे चैनल पर आप एक सबसे ज़्यादा जो है देखे जाने वाले मलब गुरूप में से हैं अब हमारे आपे जो है देखें तो बड़ा ही जो है अच्छा रिस्पॉंस मिलता है आपसे आपकी हेल्थ के इस आप से अगर हम इस जून के महिने को देखें तो तोला रशी वालो थोड़ा सा अपना ख्याल रखना पड़ेगा आपको आपको आपकी परेशानियां वहीं है यूजवली जो की एक जो की जो की एक बला ऐसे आदमी की होंगी जो की बहुत ज़्यादा बिजी हो और क्युक सपोर्ट सिस्टम आपके पास हमेशा रहता है बड़ ऐसा नहीं कि आपका साही की तरह पीछा करेगा ऐसा भी नहीं है कि आपने इतने सारी रिसोर्से इखटे किये हुए तो थोड़ा सा आपको आपने हेल्ट का ख्याल तो इस बार रखना पड़ेगा और कोई सीरियस कोई प्राबलम दिखनी रही इस बार और जो भी आप फिटनेस का जारी रखे हुआ है इस ताइम में भी उसको आप जारी रखे है और पैस थोड़ा बहुत स्ट्रेस मेनेजमेंट करने की ररोत पड़ेगी बाकी सब कुछ ठीक रहेगा नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके लिए पड़ाई लखाई के हिसाब से और अपने कोर्सिस में आपको अच्छे नंबर मिलेंगे और अगर किसी तरह की भाशा पड़ रहे हो तो और भी बढ़िया है उसमें तो और भी कोई दिक्कत नहीं है और तोला राशी वालों के जो सबसे ज़्यादा जो प्रिये सब्जेक् इस तरह के ठीक है मनी से रेलेटेड तो यह है कि वही इस वार जो है पड़ाई लखाई बढ़िया रहने वाली आपकी तो इसमें तो कोई संधह किसी प्रकार का है नहीं नेक्स्ट आम बात करते हैं आपके केरियर के इसाब से तुला राशी के लोग अपना केरियर खुद बनाते हैं किसी की मदद लेना पसंद नहीं करते हैं और लेकिन इस महीना जो है थोड़ा सा ही लग रहा है कि थोड़ा सा हलका फुलका डाउन सलोक लग रहा है ज्यादा मुश्किल नहीं है लेकिन यह है कि थोड़ी सी मेहनत इस बार ज्यादा करनी पड़ेगी बस बात यह और जो आपका support system है थोड़ा सा crumbling statement अज़र आएगा थोड़ा सा उसको फिर से support देनी की रूरत पड़ेगी थोड़ा सा उसको फिर से आपको बल देनी की रूरत पड़ेगी और वो support system फिर से खड़ा हो जाएगा लेकिन अभी आपको पूरी पूरी side अगर आप कोई project manager है या क team खड़ी करें जो कि lean हो और एकदम बिल्कुल मलब काम करके दे आपको आपका time पर यह आपके career के front पर है नेक्स्ट है हम जो बात हैं आपर वो है finance से संब्दित कि रुपए पैसे के मामले में क्या हो रहा है रुपए पैसे का मामला वही ऐसा है कि देखो वही मैंने बताया आपको कि आप business में आप तुबारा से खड़ा करोगे लेकिन आप एक व्याफारिक मैंड है आपको अपना पैसा निकालना आता है तो इस महिने भी जो आपका पैसा जो market में फसा हुआ था वो भी जो है निकल के बाहर आ जाएगा तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है और इस ब जो है मामला business के हिसाफ से finance के हिसाफ से बिलकुल favorable है और बिलकुल जो है सही है एक तरीके से और कुछ investment अगर आपने पहले कर रखे हूं तो उनसे भी आपको अच्छा result मिलने की उम्मीद है नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके love के section की कि प्यार मभबत के मामले में क्या हो रह हैं लेकिन तुला राशी वालो आपके चारो तरफ सभी मतलब ही लोग हैं लेकिन अगर आप single हैं और और आप प्यार ढूंड रहे हैं तो नए relationship में जाने में आपको कभी problem नहीं होती लोग आपके resources को लेकर के या लोग आपकी सखलता को लेखे आपकी तरफ आकर शिती होत प्रभाव में आ करके आपके पास आ रहे हैं उन मेंसे जो है 99 परसें जो है वो financial security ढूंड रहे हैं भावनात में लगाओ हो या नहीं हो अब यह देखें यहां पर यह वाली कहानी है लेकिन इस वार जो है आपको शादी करने की मौके मिलेंगे जिन से आप शादी करना चाह और love और passion दोनों बने रहे हैं और इस बार जो है घर में हो सकता है कोई बढ़िया occasion भी हो आपके आसपास है ना तो उसमें भी जो है प्यार महबत बढ़ेगा और आपस में जो भी कोई occasion है उसको जो है privately मना लें तो बहुत बढ़िया ठीक है और कुछ परिवार की व्रदी क भी बारे में आप विचार करेंगे अपने partner के साथ में नेक्स्ट है मारे पास friendship मैं हमेशा बूलता हूं कि तुला राशी वाले रोग friendship के groups को जो funding मिल देते हैं वो बहुत awesome है और मेरा यह अपना experience है कि अगर आपकी दोस्ती की group में अगर कोई तुला राशी वाला है अगर रोगती तो आपको खर्चे की कोई जिंता नहीं खर नहीं ठीक है अगर आप बस में जा रहे हो तो तो यह तो बात पकी है कि टिकेट जो हो तुला राशी वाला सब के लेही रहेगा बिलकुल इसमें कोई भी दिक्कत की बात मुझे नहीं लगती तो यह friendship जो है जारे रहती है as long as आप इनको जो है funding जारी रखते हो ठीक है तो next हम तो इस महिना भी यही pattern जारी रहेगा इसमें भी कोई change नहीं है next है हमारे पास में आपके लिए family गा issue के भी family में क्या हो रहा है परिवार में परिवार के बड़े करीब होते हैं तुला राशी के लोग क्योंकि inherit करते ह हैं जो inheritance है चाए वो problem हो चाए वो property हो चाए वो property के dispute हो चाए वो उनके साथ में अच्छाईयां हो बुराईयां हो बिजनिस की वो जो है सब कुछ inherit करते हैं और सब कुछ उनके हिस्से में आता है और मैंने तो ऐसे ऐसे तुला राशी के लोग देखे हैं कि वैसा वो B.Tech किय हुआ लड़का है और किया था और जो है मला एक मिठाई की दुकान एक जो है एक परचून की दुकान उसकी पूरे डिगरी खा गई वो भी बोलता है कि बाहर जाके मुझे धक्के खाने की ररूत क्या थी धक्के मैं क्यों खाऊं जब मेरे पास अपना काम है मैं अपनी तुला राशी वालो फिनेंस बढ़िया था फैमिली भी ठीक ठाक चल रही है फैमिली का सपोर्ट तो आपको मिलता ही मिलता है लेकिन साथ में हो सकता है को डिवैडिड रिसूर्स भी मिलें आपको इस बार तो यह कुछ प्रब्लम्स आ सकती है जिनका समाधान आप आसानी स निकाल लेते हैं तुला राशी वालों की अपने घर में बुजर्गों के साथ बड़ी अच्छी पैट होती है और क्यूंकि वह मानते हैं कि यही आगे जाकर के वामले को समालेंगे प्लूरे घर में अगर एक तुला राशी वाला व्यक्ति है तो वो बिजनेस को कभी धिर होने देगा वो जो इपने वी दिजनेस को बड़े आसानीं रे समाल लेगा तो यह कहानी है ठीक है अब आब हैं हमारे पास आपके लिए ट्रेवल के वही यात्रा के विश्माता पड़िया नहीं है यात्रा कुछ ठीक-ठाक नहीं लग रही महला ऐसा लग रहा है जैसे जाना ही नीची यात्राओं पर इनसे कुछ फायदा नहीं होने वाला उल्टा नुक्सान और हो सकता है तो आप यात्राओं को कम से कम करने ही कोशिश करें और अगर करें भी तो पूरी सेफटी के साथ पूरे प्रीकॉशन के साथ और पूरे गैडलाइन का पालन करते हुए अब बात करते हैं यह जो कैफशन है आप इसके बारे में बात करते हैं कि यह कौन है जिसने आप से कहा कि अब लगता है तुम से प्यार होकर रहेगा अब भीया यह देखो तुला राशी वालो मैं बिलकुल सीधी वाप से बात करता हूँ बिलकुल इस पस्ट बात अगर आप से यह थाउजन लोग आग यही चीज बोल रहे हूँ ठीक है कि मान लीजिए कि जो अब लगता है कि आप तुम से प्यार होकर रहेगा और अब छुपाना मुश्किल है ठीक है अगर आपको ट्रैप करने के लिए सिर्फ अगर आपके ग्रूप में से पांच-छे लोग सिर्फ यही बात बोल रहे हूँ ठीक है किसका भरोसा करोगे आप यह वाली कहानी है आपकी लाइफ में वही यह इमोशन्स को आपको थोड़ा सा चानना पड़ेगा कि इमोशन्स सच्छे हैं भी या नहीं है या वो आपकी फैनेशल सिर्फ सिकुरिटी ढूनने के लिए आ रहे हैं वो ठीक है अब यह जो नहीं है यह मिनके में आपको ही बता देता हूँ कि कौन कौन होंगे ज देखेए वही जो आपकी जो आपकी जो आपकी जो उस्त कोई सवार्थ नहीं है वह है कुम राशी के लोग और जो हैं सिंग राशीक लोग इन दो के imminent लावा बागि सब का कुछना कुछ वार्थ है और यह जो है यहाँ पर और अगर यह दूसरे तुला राशी के लोग बोलें तो बिलकुल भी विश्वास करने लाइक नहीं है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर यह बोलेगा कौन आपको, तो यहाँ पर यह आपको बोल रहे हैं, यह स्कॉर्पियो, व्रश्चिक राशी के लोग, कि भी जो है, सुद्मर होंगे दिखने में, आपको अच्छा लगेगा इनका साथ, खुद भी बढ़िया चीज़ें अचीव की होंगे इन्होंने लाइफ में, ऐसा नहीं है कि खाली होंगे, या कॉमन मैन होंगे, या मलब बिलकुल ही वैसे होंगे, इन्होंने भी बहुत क इस तरह का फील करते हैं, वो है आपके लिए ये जो है, मीम राशी के लोग, ठीक है, मीम राशी के लोग भी आपके साथ में आएंगे, लेकिन जहां उनके उपर कोई दबाव पड़ेगा, जोर पड़ेगा, वैसे ही वो निकल जाएंगे वहां से, तो यह वाली कहानी है, देखो भई, आपके लिए तुला राशी वालो, मैं बिल्कुल कहता हूँ आपसे, आप एमोशनल फूल बनने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, जहां पर आपको यह लगे कि भई, बिल्कुल यहां पर एमोशन सच्चा है, उसको स्विकार कीजिए, अगर और उसको God bless you